अर्विन सबसे पहले आपसे संक्षेप में समझना चाहेंगे सजा को लेकर अब जो है 30 दिन की जो मोहलत दी गई है इसमें राहूल गांदी के पास क्या विकल्प होंगे और संसद सदस्ता को लेकर किस तरह का खत्रा है देखे चंदन ये समझना होगा कि इस फैसले के दो हिस्से है एक तो राहूल गांदी को दोशी करार दिया गया है दूसरा उनको दो साल की सजा मुकरर हुई है इस मामले में जमारत मिली है इसका मतलब ये कि सजा का पर रोक लग गई उस पर भी रोक हासिल करनी होगी और इसके लिए यहाँ पर उन्हें उची अदालत का रोक करना होगा उची अदालत से रोक हासिल करनी होगी और यहाँ पर उची अदालत चुकि यह मामला चीप जुडिशल मजिस्टेट की कोट का आदेश है लिहाजा सेसन कोट से उन्हें दोशी करार दे जाने के फैसले पर भी रोग हासिल करने होगी ऐसी सुरत में ही उनकी संसस दिस्ता बच सकती है ठीक है अंजली यहां अध्याय पालिका पर पूरा पूरा सवाल खड़ा किया जा रहा है कॉंढा को आफ्याय के भाड़े निताओं कि तरफ से उदर कॉंढा करेकरता जो है वो सलक पर उत्रे हुए है यानि कॉंढा को कानूनी तौर पर लड़ी ही सियासी तौर पर जहादा लड़ने की तyारी कर रही है कर दिचाइए इसके बार्न रिह यहां इस किया गया तमाम कारेकरता है, यहां पर पहुच गए, यूद कॉंग्रेस के ओफिस पर, और यहां में रिसाफ जो बात कही जा रही है, वो टाइमिंग को लेकर सवाल उठाए जा रहे हैं, कारेकरता हो कि और से, कि जो यह टाइमिंग है, यह फैसला आने की, हलाकि यह दूसरी हो रहे हैं, यहां बैरिकेट करके, भारी पोलिस बल जो यह वो टैनात कर दिया गया है, यहां स्पीकर से अनाउंस्मेंट की जारी है, कि प्रोटेस को यही पर हत्म कर दिया जाए, इससे आगे नहीं बढ़ाया जाए, क्योंकि यहां से ठीक स्पास में ही अब जाए, इससे अब यहीं प्रोटेस की तमाम जो कारे करता है, यहीं कॉंग्रेस की जम गए है, और प्रोटेस उनका जारी है, जी रवी, बड़ी एहम बात है कि कॉंग्रेस के बड़े निता नियाय पालिका पर इशारो इशारो पर अटेक कर रहे हैं, जजजेश को पहले भी कॉंग्रेस पाटिय पर Ñइले तक राट कर चुक हुक्रक राठा रहा कि तो ये बात के इस भात का भी ख्याल रखा जा रहा है कि कही न खही अरोप लगाया जा रहा पॉलिटिकल लेकिन उम्मीद की जा रही है जुडिसेरी से तो इस तरह की बातों का ध्यान रखेगी पार्टी यह चाहेगी कि पॉलिटिकल इसका फायदा बिले कि हमको दबाया जा रहा है राहूल गांदी को जान बुज कर फसाया जा रहा है लेकिन साथी साथ इसका रास्ता इसमें जो राहत मिलने वाली उनकी सदस्ता जाने से और रहात कोट से ही मिलने वाली है कहीं बाहर से नहीं मिलने वाली है तो इसलिए कहीं न कहीं में एक दो रास्ता लेकर मली का घर के चले हं अलगी पाटी ने लाइन लिया है पुरी तरह से राहुल गांधी के साथ पूरी पार्टी राहुल गांदी के पीछे चट्टान की तरह खड़ी हुई नजर आ रहे हैं नेता उनके समर्थन में बयान देही रहे हैं कारेकरता सड़क पर उत्रे हुए हैं प्रदर्शन कर रहे हैं नारेबाजी कर रहे हैं कोई नहीं जानता है डेमो के सी के हालात जो देख रहे हैं क्या हो रहा डेमो के सुख लेकर लोग तंतर खत्रे में क्यूं कह रहे हैं हम लोग आज यूडी सी पर दबाव है इलक्षिन कमिशन दबाव है इडी इंकम टक्स इबी आई जो प्रीमिर एजेंशी हमारी है उगे क्रेडिबिल्टी बहुत बड़ी जाती थी आज तक उसका दुरुपय हो रहा है जम करके हो रहा है तो जो ऐसा महूल बनता है तो ऐसे फैंट मतला प्रवावी तो होते होता है वह महूल बन गया वह महूल बन गया है और राहूल गांदी जी के यह जो कॉमेंट है तो पॉलिटिकल कॉमेंट चलते रहते हैं हम तो 40-50 आते देखते हैं ऐसे पॉलिटिकल कॉमेंट पता नहीं वाजपे जी ने जमाने जी ने कित्ते किय तोई भूंकि कोई सोच ने सकता है। वो जमना औरता यह जमना और इतने फरक है। एस हर फिजल बनली पोलिटे का अची मोरली अची ची या का सव कि तू अची जुशिए लिग्शाएर ऎards टीचुशिए एस जह Weight